नमस्कार, SM NEWS में आपका स्वागत है। मेरा नाम है कोमल और आप देख रहे हैं SM NEWS. आज हमारे साथ हैं भीमराव अंबेडकर महासभा के अध्यक्ष R S Gautam जी। साथ ही ये केंद्रीय शिक्षक भी हैं बौद्ध धर्म के। सर, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
धन्यवाद। और आपका मैं पुनः आपका मैं बार बार ही आपको धन्यवाद दूंगा क्योंकि आप बौद्ध धर्म को फैलाने के लिए बहुत ही अच्छा कार्य कर रहे हैं।
सर, मेरा आपसे क्वेश्चन है कि वो कई जगह किताबों में और वीडियोस में देखने को मिला है कि जो बौद्ध धर्म, बौद्ध भगवान थे, उन्होंने अपने भाई को एक वेश्या के साथ सोने के लिए कहा था, तो ये बात कहाँ तक सच है?
देखिए, ये ऐसा है, जब सिद्धार्थ गौतम बुद्ध बने 528 ईसा पूर्व में और बोध गया में पीपल के वृक्ष के नीचे उनको ज्ञान प्राप्त हुआ। ज्ञान प्राप्त होने के बाद जो उनके वो उन्होंने अपना धर्म प्रचार शुरू किया और प्रचार करने के बाद उनके जो पिता थे राजा शुद्धोधन, उन्होंने अपने यहाँ बुलाने के लिए सिद्ध उसको भगवान बुद्ध को बुलाने के लिए अपने कुछ दूत भेजे, अपने कुछ आमत भेजे आखिर जाओ उसको भगवान बुद्ध को यहाँ लेके आओ। तो कुछ अमात्य भगवान बुद्ध को लेने के गए और ले जाने के बाद वो उन्होंने भगवान बुद्ध का प्रवचन सुना और प्रवचन सुनने के बाद वो भी बुद्ध वो भी भिक्षु बन गए, श्रामणेर बन गए। उन्होंने सिद्धार्थ गौतम ने जब सुना कि वो तो सब श्रामणेर बन चुके हैं, तो उन्होंने दोबारा पुनः अपने आदमियों को भेजा और वो भी जाए और जा कर के भगवान बुद्ध का प्रवचन सुन करके वो भी भिक्षु बन गए और श्रामणेर बन गए। इसके बाद भगवान बुद्ध उसने राजा शुद्धोधन ने अपने जो उसके सखा थे सिद्धार्थ गौतम के, उसको भेजा, कह लगे उसको भगवान बुद्ध को लाने का आपका कार्य है। तो वो जा कर के भगवान बुद्ध के पास गए और जाने के बाद उन्होंने भगवान बुद्ध का प्रवचन सुना तो वो भी भिक्षु बन गए। लेकिन उन्हें उस अपने जो राजा की बात याद थी और समय देख करके उन्होंने भगवान बुद्ध से क्या कहा, आगे भगवान आप अपने घर आपको चलिए। तो वो जा कर के रास्ते में कई दिनों का सफ़र करने के बाद वो वहाँ पर जाते हैं और जाने के बाद जब वो उसको खाने पे बुलाया जाता है राजा शुद्धोधन के महल में, तो खाना खाने के बाद जो उनका भाई अनुरुद्ध था वो उनके पात्र को लेकर उनके पीछे पीछे चल देता है खाना खाने के बाद, लेकिन भगवान वो उसके पात्र को नहीं लेते हैं और आकर के जहाँ पर वो अपनी कुटी में ठहरे थे वहाँ पर आकर आते हैं और उससे अनुरोध से कहते हैं कि आप क्या प्रवज्जा ग्रहण करोगे? तो वो मना करता है और फिर वो पुनः कहते हैं कि आप प्रवज्जा ग्रहण करोगे? और तीसरी बार जब भगवान बुद्ध कहते हैं कि प्रवज्जा ग्रहण करो, उन्होंने हाँ कर दी। हाँ करने के बाद उसको मुंडन करा गया, उसको चेहरा पहनाना दिया गया और उसको श्रामण बना दिया गया। लेकिन उसका मन जो है उसकी पत्नी जो उस समय उसकी शादी होने जा रही थी, तो शादी होने के समय उसका मन हमेशा उस जन कल्याणी के ऊपर, जो कल्याणी नाम था उसके उसके उसमें लगा रहता था कि, कि मैंने क्यों उनको छोड़ दिया, क्यों नहीं मैंने यहाँ शादी मुझे करनी चाहिए थी। तो उसके मन उसी में फटका रहता था। ये बातें जब भगवान बुद्ध को पता लगी तो भगवान बुद्ध ने कहा चलो मैं आपको एक जगह लेके चलता हूँ। तो भगवान बुद्ध उसको लेकर चल दिए और ले जाकर जाने के बाद एक बहुत बड़े एक बंदरी थी, उसको ऐसा ऐसा आता है कि बहुत सुंदर थी और सुंदर होने के बाद वो जब उसको देखा, उन्हें देखने के बाद उसका रूप ढलता गया तो उसको उसको दिखाया गया। इसके बाद वो वो ले गए और जहाँ पर वेश्याएँ थी या जहाँ पर वो थी वहाँ पर लेके बहुत बड़ी सुंदर सुंदर एक से सुंदर सुंदर लड़कियाँ थी। तो उन्होंने कहा कि देखें अनुरुद्ध, अगर आप इन लड़कियों को पसंद करता तो तुम्हें इनसे सुंदर, कह ले कैसी लड़की के लिए बहुत सुंदर है कि मैं इनसे इनकी आपकी शादी करा सकता हूँ, बस ते तुम जो मन लगा करके साधना में लग जाओ। तो जो अनुरुद्ध था वो खुश हो गया कि ठीक है, मुझे उससे सुंदर जन कल्याण से भी सुंदर लड़कियाँ मिलेगी। तो मैं वो साधना में लग गए और साधना में लगने के बाद कुछ भिक्षुओं ने उनका मजाक उड़ाया, देखो एक सुंदर स्त्री के लिए ये साधना कर रहा है। लेकिन वो साधना करता करता इतना साधना हो गया कि वो अरहंत बन गया, मतलब उसके सारे राग द्वेष मोह माया खत्म हो गया। और अरहंत होने के बाद फिर भगवान बुद्ध को पता लगा कि अरहंत हो गया है, तो उन्होंने उसको अनुरुद्ध उसको कहा अनुरुद्ध को कि अनुरुद्ध आप बहुत ही अरहंत हो चुके हैं और अब बताओ अब क्या विचार है आपका। तो कहने लगा मुझे कोई आवश्यकता नहीं है, मैं तो अब मुझे राग द्वेष मेरा ख़त्म हो चुका है, और वो अरहंत बन चुके थे उस समय। तो ये सत्य था थोड़ा सा कि वो उन्होंने भगवान बुद्ध ने उसको दिखाने के लिए कहा था कि भाई अगर मैं आपको उससे भी सुंदर स्त्री या वेश दिला सकता हूँ, बस कि तुम उसमें ध्यान साधना करो, क्योंकि ध्यान साधना करेगा, ध्यान साधने के बाद उसका राग द्वेष मोह माया खत्म हो जाएगा, तो फिर उसकी इच्छा नहीं रहेगी। तो वही हुआ, आगे भगवान बुद्ध ने उसको कहा कि मैं ये सुंदर स्त्री तो दिला सकता हूँ, बस कि तुम साधना में मन लगा के करो। और उन्होंने मन लगा के साधना की और साधना के बाद उनके जो स्त्री का जो विचार था वो उसने ख़त्म कर दिया, त्याग दिया। और इससे भगवान बुद्ध के बहुत ही मतलब एक अरहंत हुए हैं और उनके माने में उनका दाया कान भी कहा जाता है अरहंत को। तो ये अनुरुद्ध का कहानी है, इसको सत्य माना जाता है, लेकिन उसको छोड़ दिया गया था उन्होंने, फिर वो मना कर दिया गया कि अब मुझे कोई स्त्री या वैसा नहीं चाहिए।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।